हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल tassy Point. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे इंपॉर्टेंट क्रॉप्स और उनके जो सीड रेट्स हैं। सीड रेट से हमेशा दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं। इन लास्ट ईयर जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ, काफ़ी बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि अलग अलग सब्जेक्ट के प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराइएगा। तो आप जब tassy Point के चैनल पर जब जाएंगे तो tassy Point में जो प्लेलिस्ट वाला ऑप्शन है, जब आप इस पर जाएंगे तो प्लेलिस्ट में जा कर के जब थोड़ा नीचे जाएंगे यहाँ पे, तो आपको यहाँ पर प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। लगभग चालीस प्रैक्टिस सेट अलग अलग सब्जेक्ट से अलग अलग ग्रुप के लिए दिए गए हैं। आप यहाँ पर जाके आसानी से इनको देख सकते हैं, इनसे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो पहली क्रॉप दी गई है वो है ग्राउंड नट, मूंगफली। मूंगफली की जो seed rate होती है वो इसमें असल में दो तरह की मूंगफली होती है, एक तो बंच टाइप में होती है, एक गुच एक स्प्लिटिंग टाइप में होती है, गुच्छेदार और फैलने वाली। ठीक है, तो जो बंच टाइप में होती है उसकी seed rate सौ से एक सौ बीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होती है। ये सभी यूनिट यहाँ पे किलोग्राम प्रति हेक्टेयर में दी गई है। और स्प्रेडिंग टाइप जो फैलने वाली होती है, स्प्रेड जो करती है, वो अस्सी से सौ किलोग्राम के बीच होती है। ठीक है, नेक्स्ट है तिल। तिल जो फसल होती है उसका तीन से चार किलोग्राम। रैपसीड एंड मस्टर्ड, जो राई और सरसों होती है उसकी जो seed rate की बात कर लें तो जो प्योर क्रॉपिंग जब करेंगे, मीन्स सिर्फ हमें वही मेन क्रॉप में वही लेना है, उसके साथ कुछ नहीं लेना है, तो चार से छः किलोग्राम। और जब मिक्स्ड क्रॉपिंग करेंगे, किसी दूसरी फसल के साथ मिक्स्ड करके इसको सोइंग करेंगे, तो वहाँ पे दो से तीन किलोग्राम हो जाएगी। ठीक है, अगला है इसी क्रम में कॉटन की, तो कॉटन दस से बारह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। बात करें हाइब्रिड कॉटन की, कॉटन कपास जो होता है और टोबैको तंबाकू, इन दोनों का जो है ढाई से तीन किलोग्राम रहता है, हाइब्रिड कॉटन और टोबैको का। नेक्स्ट है पोटैटो, तो पोटैटो जो है वो दस से पंद्रह कुंटल प्रति हेक्टेयर। लूसर्न एक क्रॉप होती है जिसको हिंदी में रिचका बोलते हैं, तो लूसर्न का जो seed rate होता है वो बीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होता है। बात करें लास्ट ईयर जो पूछी गई थी वो बरसीम की seed rate पूछी गई थी, तो इसको एकदम ध्यान रखें क्योंकि इन seed rate से क्वेश्चन आते ही आते हैं, इनको क्लियर कर लीजिएगा। दस से पंद्रह क्रॉप हैं, तो बरसीम का जो seed rate था वो बीस से पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर डिप्लॉयड स्पीसीज का, और टेट्राप्लॉयड स्पीसीज का तीस से पैंतीस किलोग्राम होता है। तो यहाँ पर ये बीस से पच्चीस वाला ऑप्शन में था वहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट इसी क्रम में है फॉडर में जो मक्का जो होती है चारे के लिए जो उगाई जाती है, उसका जो seed rate होता है वो चालीस से साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होता है। और जो बाजरा चारे के उपयोग से उगाया जाए तो उसका बीस से तीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होता है। ठीक है, इसी बात कर लेते हैं यहाँ पर राइस क्रॉप के लिए। तो राइस जो होता है, राइस में काफ़ी वेरिएशन है। अगर ट्रांसप्लांटिंग कर रहे हैं वहाँ पर तो पचास साठ किलोग्राम होगा, ब्रॉडकास्टिंग कर रहे हैं तो अस्सी सौ किलोग्राम, डिबलिंग और ड्रिलिंग के द्वारा सोइंग कर रहे हैं तो पच्चीस तीस किलोग्राम, और हाइब्रिड राइस जो होता है उसका पंद्रह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होता है Seed rate. नेक्स्ट है एस आर आई मेथड। अगर एस आर आई मेथड से करें, एस आर आई का पूरा नाम भी कभी कभी पूछ लेते हैं, सिस्टम राइस आइडेंटिफिकेशन, इसका छः से आठ किलोग्राम होता है। वीट का सौ से एक सौ पच्चीस किलोग्राम, ये नॉर्मल है, ठीक है। डिबलिंग विबलिंग करते हैं तो उसका अलग रहता है। बात करें मक्के की फसल की, तो मक्के में भी हाइब्रिड और कंपोजिट और वो फॉडर की हम बात कर ही चुके हैं ऑलरेडी, तो ये पूछे बहुत जाते हैं। मेज वाला जो है काफ़ी पूछा जाता है। तो मेज का बीस से पच्चीस किलोग्राम हाइब्रिड में और कंपोजिट में पंद्रह से बीस किलोग्राम, ठीक है। नेक्स्ट आता है सोरघम, मूंग, अरहर, इन तीनों का जो बारह से पंद्रह के बीच वेरी करता है, और पर्ल मिलेट का दो से तीन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर Seed rate होती है। ग्राम की बात करें चने में तो साठ से अस्सी किलोग्राम, फील्ड पी पचहत्तर से सौ किलोग्राम और उड़द, काउपी, सनहेम्प, इन तीनों का बीस से पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होता है। ये पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, इसको इवनिंग तक अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है, आप वहाँ से इसको प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट है लेंटिल लाइन सीड, इसका लिनसीड का तीस से चालीस किलोग्राम, सोयाबीन का सत्तर से अस्सी, सेफ्लावर एक होती है ऑयल सीड क्रॉप्स होती है, इसका पंद्रह किलोग्राम, सनफ्लावर आठ से दस और शुगर बीट आठ से दस। जूट भी आता है इसमें, वो भी आठ से दस के बीच ही वेरी करता है। तो ये तो थी seed rate, important seed rate, यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन हमेशा आते हैं, तो उनको याद रख लें। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।